नमस्कार दोस्तों न्यूजिलैंड के खिलाफ साउथ अफरीका वुमेन की सानधार जीत के बाद बदल गया वुमेन टी-ट्वेंटी वल्ड कप दो हजार तेस का पूरा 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 पूरेंट सटेबल बताएंगे दोस्तों आपको हमारी इस वीडियो में लेकिन दोस्तों इससे पहले अगर आप भी वर्थी टीम के बहुत बड़े फैन है तो हमारी इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों वुमें T20 वर्ड कप में आज न्यूजिलेंड और साउथ अफरीका वुमेंड की टीम के बीच मुकाबला खेला गया जहां साउथ अफरीका की टीम ने टोस जीत कर पहले बल्ले बाजी करने का फैसला किया पहले बले बाजी करते हुए साउथ अफरीका वूमेन की टीम की शुरुआत बहदी खराब रही लेकिन साउथ अफरीका की टीम 20 ओवर में 132 रन 6 विकेट की नुकसान पर बनाने में काम्याब हुई और साउथ अफरीका की टीम की टीम की टीम की टीम से टाइरोन ने सबसे ज़्यादा 40 रन बनाई और न्यूजिलेंड की टीम की टीम की तरफ से ताहूँ ने सबसे ज़्यादा दो विकेट लियो और वहीं जवाब में 133 रनों के लकसे का पीछा करते हुए न्यूजिलेंड ट जीत के बाद Women T20 World Cup 2030 के दोनों ग्रूपों के पोईंस टेबल पर वहीं दोस्तों ग्रूप वन में नमबर वन पर सिरलंका की टीम है जो अपने दो मुकाबलों में चार अंग हसिल कर चुकी है और उसकी बाद नमबर दो पर अस्टेलिया की टीम है जिसके एक मुकाबले में दो अंग है और उसके बाद साउट अफरीका की टीम नमबर तीन पर चली गई जिसके दो मुकाबलों में दो अंग है और वहीं नमबर चार पर बंगलादेश की टीम है पहला मुकाबला हार गई है और उसके बाद नंबर पाच पर न्यूजी लेंड की टीम है जिसके दो मुकाबलों में चार अंक हो चुके हैं और उसके बाद नंबर दो पर भारत के टीम है जो अपना पहला मुकाबला जीच चुकी है और पॉइंट स्टेबल में दो अंक है और वही नंबर तीन पर पागिस्तान की टीम है जो अपना पहला मुकाबला भारत से हार गई है और पॉइंट स्टेबल कर लीजिए